तो इस सवाल के अंदर सारी बाते बोल दिया इसने अब डेटर का बैलेंस दे रहा है ओपनिंग बारा हजार तो हमने क्या लिखा यहां टू बैलेंस तो बैलेंस बीडी और यहां गया सर वारा हजार और बाइबेलेंस बाइबेलेंस दे बैलेंस कितना बैलेंस बैलेंस आ गया डेटर का ही हमारा 14,000 आगे आ जाते हैं Stock invoice price या IP बात देखी है तो 2 balance 2 balance BD Sir stock कितने का है 16,000 और buy balance balance CD कितने का है 17,000 ठीक है ना ये भी हो गया Cash sales Cash sales during the year तो Sir cash sales हमारा दे रखा है इसको देख लेंगे कहता है credit sales 20% more than the cash sales यानि जो credit sales होगा ना देखिए आप यहाँ पे ना credit sales दिया ही नहीं है देख रहे हैं तो main point यही था मुझे बताने का कहता है Sir हमारा cash में sales है Cash में Sir sales कितने दे दिये इसने 60,000 दूसरा कहता है credit sales जो होगा वो होगा कितना more than the यानि 20% extra होगा तो Sir 20% इसका extra कितना होगा 12,000 add कर देंगे यानि means 72,000 यहां मैं bracket में भी लिख देता हूँ 60,000 में आप 12,000 प्लस कर देंगे ठीक हैं आगे कहता है total amount deposit to during the year total amount कितना deposit किया है उसने लेकिन यह थोड़ा सा अगर देखा जाए तो इसका total करते हैं तो क्या आता है एक लाग जैसे हमारा cash sales यह और credits नहीं इसका तो total होगा नहीं मैं गलत जा रहा हूँ ठीक है यहां तक समझ में आया कहता है total amount deposit total amount deposit का मतलब total हमारे पास पैसा कितना था एक लाग 27,000 जिसमें से नगद sales था cash sales कितना था हमारा 60,000 तो बाकी का पैसा कहां से आया है collection हुआ होगा किस से? debtor से sir कितना collection होगा बताओ 67,000 जो कि हम use कहां कर लेंगे debtor में buy cash कितना? 67 और यहां पर आ जाएगा हमारा cash sales जो कि था 60 और क्या आ जाएगा buy side में credit sales credit sales जो कि कितना था हमारा 72 समझ में आ रहा है यहां तक यहाला point समझ में है कहता good return by branch to HO at invoice price goods return by branch तो कहां आएगा? buy return कितने रुपे का? 5000 रुपे का return हो गया इसके बाद कहता expense paid कितने का expense paid की है sir? बताइए तो यहां पर आ जाएगा expense paid और आपने कहा sir कितने का? 10,000 इसके बाद कहता है discount allowed to customer 2000 एक तो debtor में आएगा कितने? और second यहां आ जाएगा discount 2000 इसके बाद bed dates return off कितने का? 1000 इधार आएगा कितने? second यहां भी आ जाएगा budget कितने? 1000 ठीक है? abnormal loss 2000 का भोल दिया इसने और abnormal लिख भी दिया है तो buy मैं ABL लिख रहा हूँ इसको loss कितने का? 2000 कहानी खतम होती है यहां तक अब बस loading का process रह गया? ठीक है न? अब हमें यहां से क्या निकालना है? कुछ नहीं credit sales पहले से ही पता था credit sales हमें पता चल गया था 70 मेरे हिसाब से यह दोनों side बराबर हो जाना चाहिए क्योंकि इसमें से कुछ निकलना तो है नहीं तो 12,000 72,000 84,000 84,000 minus 67,000 minus 2000 minus 1000 तो दोनों side क्या हो गया? बराबर तो यहाँ पे अगर debtor account नहीं भी बनाओगे न तो हमारा solution आ सकता था समझ रहे बात को? आ सकता था क्योंकि debtor से कुछ यूज नहीं करना लेकिन सवाल में कहता है कि prepare branch debtor account तो इसलिए हमने क्या करा? branch का debtor account प्रपेर किया समझ ना इस बात को चली अब loading की बारी आ गई अब ये भी दोनों side ना match हो जाएगा इधर कुछ भी good sent नहीं दिया पूरे सवाल में तो इधर क्या आएगा goods sent निकाल लेते हैं good sent साथ हजार बहत्तर हजार पांच हजार दो हजार सत्रह हजार 156 156 माइनस में 16 देखिए good sent कितना आ रहा 41 ठीक है? यहां तक clear हो गया ये account ये account अब loading की बात करते हैं buy side में loading किस-किस पे loading निकलेगा? good sent पे तो 41 पे 20% 16,000 पे यानि opening stock 16,000 पे 32 ठीक है? अब तू loading किस पे सर? return पे return 5000 पे 1000 20% abnormal loss abnormal loss 2000, 2000 पे 20% 400 और बाकी बचा हुआ यहां आ जाएगा ना बाकी बचा हुआ कितने? 1600 बाकी बचा हुआ यहां आ जाएगा that is 1600 रुपे ठीक है? आगे आ जाते हैं सर अब CD पे भी आएगा? यानि closing stock 34 तो सवाल देखें बहुत आसान था यह मैंने सिर्फ वो जो थोड़ा सा point है इसलिए कर दिया 35 400 28,000 32 31,200 तो सर यह loss आ गया ना loss आ रहा है चेक करिए नहीं यह 35,400 नहीं होगा मैंने गलट टोटल कर लिया सकता यह गलट टोटल हो गया यह आ गया हमारा 31,200 31,200 31,200 और 2 gross profit सर माइनस करो 14,400 48,000 48,000 माइनस 31,200 26,400 और यह answer मुझे कहीं देखा देखा लग रहा है by gross 26,400 ठीक है यहां से क्या निकाल लोगे net profit और 2NP है न इधार ही लिख देते हैं 26,400, 1600, 10,000, 2000, 1000 11,800 क्लियर कोई दिक्कत कोशिशन में समझ में आगे अगे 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 सवाल पर चले मैं निकाल लोगेँ